Everyone, welcome to Core Learning. तो आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं इंपॉर्टेंट माउंटेन्स ऑफ इंडिया के बारे में। साथ में ही हम Eastern ghat और western ghat को भी कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है हमारा हिमालय, जो कि नॉर्थन माउंटेन रीजन में आता है। ठीक है, सबसे पहले आता है हिमालय, और हिमालय को नॉर्थ से अगर साउथ की तरफ देखें तो तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला है हमारा ट्रांस हिमालय, उसके बाद आता है हिमालय, और उसके बाद आता है हमारा पूर्वांचल हिल्स, जिसको हम नॉर्थ ईस्ट हिल भी कहते हैं। अगर हम हिमालय की बात करें तो नंगा पर्वत से लेके अरुणाचल तक जो सेक्शन है उसको हम कहते हैं हिमालय, और हिमाचल प्रदेश से ले अरुणाचल प्रदेश से लेके जो त्रिपुरा तक गया हुआ है उसको हम कहते हैं पूर्वांचल हिल्स। वहीं अगर हम हिमालय के ऊपर की बात करें, नॉर्थ की बात करें, तो वहाँ जो सेक्शन है या रेंजेस हैं उनको हम कहते हैं ट्रांस हिमालय, जिसका ज़्यादातर पार्ट जो है तिब्बत में है और कुछ पार्ट हमारे इंडिया में है। तो सबसे पहले हम आज ट्रांस हिमालय को देखेंगे। ठीक है, तो अगर हम ट्रांस हिमालय को देखें तो ट्रांस हिमालय के जो रेंजेस हैं उनका, उनमें पहला नाम आता है काराकोरम का। सबसे ऊपर आता है काराकोरम, उसके बाद आता है लद्दाख, फिर आता है जास्कर। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, और इसी क्रम में हमको याद रखना है इसको, काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। अब इनके बारे में देख लेते हैं। तो एवरेज जो हाइट है ट्रांस हिमालय की वो है सिक्स थाउजेंड मीटर, और हाईएस्ट पीक जो के टू है हमारा वो भी काराकोरम रेंज में ही है। किस पे है? काराकोरम रेंज पे। अब अगर इनके बारे में देखें तो एवरेज हाइट जो है ट्रांस हिमालय की वो है सिक्स थाउजेंड मीटर। कितनी है? Six thousand metre. और इसी पे जो हमारा हाईएस्ट पीक है इंडिया का के टू, वो भी इसी रेंज पे है, काराकोरम रेंज पे ही लोकेटेड है। ठीक है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं, और इसकी हाइट है eight thousand six hundred and eleven metre. किस पे है ये? के टू। तो के टू काराकोरम रेंज पे है। ठीक है, यहाँ पे रिवर्स लिखा हुआ है। अगर हम इस ऊपर से नीचे तक की देखेंगे तो सबसे पहले आता है काराकोरम, फिर आता है लद्दाख, फिर आता है जास्कर। फिर बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट जो ग्लेशियर है सियाचिन ग्लेशियर, ये किस पे है? तो ये भी काराकोरम रेंज पे ही है। इंपॉर्टेंट जो ग्लेशियर है हमारा सियाचिन ग्लेशियर, ये भी काराकोरम रेंज पे ही लोकेटेड है। ठीक है, उसके बाद आता है लद्दाख। तो लद्दाख क्या है? एक हाईएस्ट और ड्राइएस्ट एरिया है इंडिया का, और इसकी हाइट है fifty three hundred metre, fifty three hundred metre. इसके बाद जब ट्रांस हिमालय कंप्लीट होता है हमारा, जो वहाँ पे रेंजेस हैं काराकोरम, लद्दाख और जास्कर के बाद जो एरिया शुरू होता है उसको हम कहते हैं हिमालय। अब हिमालय को भी तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला है ग्रेटर हिमालय, जिसको हम हिमाद्री भी कहते हैं, जिसको कहते हैं हिमाद्री। उसके बाद आता है मिडिल हिमालय, जिसको हम कहते हैं लेजर हिमालय, और उसके बाद आता है आउटर हिमालय, जिसको हम कहते हैं शिवालिक हिमालय। अब इनके बारे में देख लेते हैं। तो जो हमारा ग्रेटर हिमालय, जिसको हम हिमाद्री कहते हैं, ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है? तो ये फैली हुई है नंगा पर्वत से लेके नामचा बरुआ अरुणाचल प्रदेश तक। ठीक है, ये एक फोल्ड माउंटेन है, ये एक फोल्ड माउंटेन है, और इसकी एवरेज जो हाइट है वो है सिक्सटी वन हंड्रेड मीटर।
ठीक है, सिक्सटी वन हंड्रेड मीटर है। अगर हम बात करें हिमालय की तो ये जो है वेस्टर्न साइड में कम ऊंची है, जबकि जो ईस्टर्न साइड में ज़्यादा ऊंची है। ठीक है, वेस्टर्न साइड में इसकी ऊंचाई थोड़ी कम है। वहीं अगर हम ईस्ट की बात करें तो ईस्ट में इसकी ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा है। इसीलिए हम देखते हैं जितने भी हाईएस्ट पीक हैं, जैसे माउंट एवरेस्ट हो गया, कंचनजंगा हो गया, मकालू हो गया, ये सब हमारे ईस्ट सेक्शन में है, नेपाल उपाल वाले एरिया में। ठीक है, और ये क्या है, वर्ल्ड का most highest peak of sorry most of the highest peak of the world are located in this region. जो हिमालय वाला सेक्शन है इसी पे हमारे वर्ल्ड के सबसे हाईएस्ट पिक्स पाए जाते हैं। अगर इंपॉर्टेंट हम पिक्स की बात करें, जो इंपॉर्टेंट इसके पिक्स हैं वो कौन-कौन से हैं, तो अगर ज़्यादातर अगर हम देखें तो हाईएस्ट जो पीक है वो हमको नेपाल में देखने को मिलता है। ठीक है, जैसे माउंट एवरेस्ट हो गया, मकालू हो गया, धौलागिरी हो गया, ये सब ज़्यादातर नेपाल में ही है। तो अगर हम क्रम में देख लेते हैं तो पहला है माउंट एवरेस्ट जो कि नेपाल में, उसके बाद है कंचनजंगा जो सिक्किम में, फिर मकालू नेपाल में, धौलागिरी नेपाल में, नंगा पर्वत अपने इंडिया में, काराकोरम, काराकोरम के जस्ट नीचे जहाँ से ग्रेटर हिमालय शुरू होता है वो वाला एरिया है नंगा पर्वत कश्मीर वाला। उसके बाद है नंदा देवी उत्तराखंड में, फिर है कामेत वो भी उत्तराखंड में। अगर हम इम्पोर्टेंट पासेस की बात करें, जो पासेस हमारे पहाड़ों के बीच में होते हैं, अगर हम उनकी बात करें तो सबसे पहले कश्मीर की बात करते हैं जो कि है जोजिला और बुर्जिल पास। जोजिला और बुर्जिल पास ये कहाँ पर है? ये कश्मीर में है। इसके बाद है हिमाचल। तो हिमाचल में इंपॉर्टेंट पास कौन कौन से हैं? तो ये है शिपकिला जो कि बहुत फेमस है, शिपकिला पास। ये किसको जोड़ता है? तो ये शिमला और तिब्बत को जोड़ता है, शिमला और तिब्बत को जोड़ता है। वही है एक और है जिसको कहते हैं बारालाचा पास, बारालाचा पास जो कि मनाली और लेह को जोड़ता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो वहाँ पर है लेपू लेख, लेपू लेख पास है और एक है नीति। ये दो पास कहाँ पर है? ये दोनों उत्तराखंड में है। उसके बाद हम बात करते हैं सिक्किम की, तो वहाँ पे है नाथुला, जेलेपला और नाकुला। ये तीनों पास सिक्किम में है, जिसमें ज़्यादातर आप लोग नाथुला और नाकुला के बारे में सुने होंगे। अब बात करते हैं अरुणाचल में, तो अरुणाचल के जो हिमालय हैं उनके पास इसके नाम है, एक है बोमडिला और एक है दीपू। बोमडिला और दीपू, ये दो अरुणाचल हिमालयन के पासेस हैं। अब हम बात करते हैं मिडिल हिमालय। ये सारे हिमालय अभी हम मैप में देखेंगे कैसे कैसे कहाँ से शुरू हुए हैं और कहाँ जाके ये आपस में जुड़े हुए हैं। अब हम बात करते हैं मिडिल हिमालय की। तो मिडिल हिमालय को हम और क्या कहते हैं? तो मिडिल हिमालय को और हम कहते हैं लेजर हिमालय और मिडिल हिमालय। ठीक है, इसकी एवरेज जो हाइट है वो है थर्टी सेवन हंड्रेड से फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर तक, थर्टी सेवन हंड्रेड से फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर तक। और ज़्यादातर जो इसके पिक्स हैं ना, ज़्यादातर जो इसके पिक्स हैं वो ठंडी में ही आइस से कवर्ड होते हैं। वहीं अगर हम ग्रेटर हिमालय की बात करें तो जो ग्रेटर हिमालय होता है उसका बारह महीना आइस से कवर्ड रहता है। लेकिन अगर हम मिडिल हिमालय की बात करें तो बस इस ठंडी भर में ही आइस से कवर्ड होती है बारह, उसके बाद का जो महीना वहाँ सूखा रहता है।
इसके मेन ब्रांचेस कौन कौन से उसकी बात करें तो जो मेन ब्रांचेस हैं मिडिल हिमालय के वो हैं पीर पंजल, धौलाधार और नागतिबा रेंज। ये सारे रेंज से मिलके मिडिल हिमालय बना हुआ है, ठीक है। तो पीर पंजल जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है, तो वो कश्मीर, जम्मू एंड हिमाचल प्रदेश तक है। उसके बाद आती है धौलाधार जो कि हिमाचल प्रदेश में है। वहीं अगर हम नागतिबा रेंज की बात करें तो वो उत्तराखंड में, यूके का मतलब उत्तराखंड है, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं मिडिल हिमालय के कुछ इंपॉर्टेंट पासेस के बारे में। तो पहला पास है जो वो पीर पंजल पास है, जिसको कश्मीर में है पीर पंजल पास। और इसी पीर पंजल पे हमारा बना हुआ है अटल टनल। जो अटल टनल बना है वो इसी पीर पंजल पास पे ही बना है। उसके बाद है बनिहाल। बनिहाल किससे जोड़ता है? तो बनिहाल जोड़ता है जम्मू कश्मीर को और श्रीनगर को, इन दोनों को बनिहाल पास ही जोड़ता है। उसके बाद है रोहतांग पास, जो कि ज़्यादातर लोग जानते भी रोहतांग पास को, तो ये हिमाचल प्रदेश में है, मनाली में, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा आउटर हिमालय। आउटर हिमालय को हम शिवालिक भी कहते हैं। तो अगर आउटर हिमालय की बात करें तो इसकी एवरेज हाइट है 600 से लेकर 1500 मीटर तक, 600 से 1500 मीटर तक। और ये मिडिल हिमालय के साथ साथ ही चलती है, ठीक है, मिडिल हिमालय के साथ साथ ही चलती है। और इसको अगर हम रीजन के हिसाब से देखें तो रीजनली इसको अलग अलग नाम से बुलाया जाता है। अगर जम्मू में की बात करें तो इसको जम्मू हिल्स के नाम से जाना जाता है। वहीं अगर इसके जो कुछ रेंजेस अरुणाचल तक जाते हैं, क्योंकि हिमाचल जो जो हिमालय है वो जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल तक फैला हुआ है, तो जो अरुणाचल वाला सेक्शन है वहाँ पे इसको डाफला, मीरी, आबर और मिसमी के नाम से भी जाना जाता है। ये सब वहाँ के इसके रेंजेस हैं, ठीक है। क्या क्या? डाफला, मीरी, आबर और मिसमी, ये सब अरुणाचल में है, कंफ्यूज मत होइएगा इससे, ये सब अरुणाचल में है। उसके बाद जो famous production of the saffron है वो कहाँ पाया जाता है? तो फेमस प्रोडक्शन ऑफ केसर, ये भी हम लोग को आउटर हिमालय पे ही मिलता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो हिमालय है, ऐसे तो हिमालय कंटिन्यूअस है जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल तक, लेकिन इनको सेक्शन वाइज में बांटा भी गया है। किसी को हम कहते हैं कुमाऊँ हिल्स, किसी को हम कहते हैं नेपाल हिमालय, अरुणाचल हिमालय और पंजाब हिमालय। तो उसको देख लेते हैं एक बार। जैसे यहाँ पर है पहला पंजाब हिमालय, उसके बाद है कुमाऊँ हिमालय, फिर आता है नेपाल हिमालय जो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, उसके बाद है आसाम हिमालय, ठीक है। नेपाल अपने इंडिया का तो नहीं है इसलिए उसको यहाँ पे लिखे नहीं। एक बार मैप देख लेंगे, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ये है पंजाब हिमालय, ठीक है। ये जो सेक्शन है हिमालय का, इसको हम कहते हैं पंजाब हिमालय। वहीं जो अगला सेक्शन है, सबसे छोटा सेक्शन है, उसको हम कहते हैं हिमाचल हिमालय, ठीक है, और कुमाऊँ हिमालय। उसके बाद कुछ सेक्शन है और सबसे बड़ा सेक्शन है वो है नेपाल हिमालय का, और उसके बाद आता है आसाम हिमालय। जो ये सेक्शन है ये आसाम हिमालय है, और हिमालय का यहीं पे है डाफला, मिसी, पेरू, जो भी बात कर रहे थे हम लोग वो इसी जगह पे है, ठीक है। तो मैप देख लिए, क्लियर हो गया कौन कौन सा है। पहला है पंजाब हिमालय, फिर है कुमाऊँ हिमालय, फिर नेपाल, फिर आसाम हिमालय। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो पहला है पंजाब हिमालय जो कि 560 किलोमीटर लंबा है।
560 किलोमीटर लंबा है और ये किसके किसके बीच में है? तो ये इंदस और सतलज रिवर के बीच में है। इसको याद रखिएगा, इंदस और सतलज रिवर के बीच में है। और इस पे जो आने वाले रेंजेस हैं, पंजाब हिमालय के अंदर कौन कौन से रेंजेस आते हैं, तो वो काराकोरम, लद्दाख, जास्कर इसके मेन रेंजेस हैं, ठीक है। काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। अब जैसे कि अब हम बात कर रहे थे, सब ट्रांस हिमालय में सारे रेंज आते हैं और पंजाब को हम देखें तो ट्रांस हिमालय का ज़्यादा सेक्शन पंजाब हिमालय में ही है, ठीक है। तो काराकोरम, लद्दाख, जास्कर जो है वो पंजाब हिमालय का ही सेक्शन है। और ये किस किस के बीच में है? तो ये इंदस और सतलज रिवर के बीच में है। उसके बाद हम बात करते हैं कुमाऊँ हिमालय का। तो कुमाऊँ हिमालय कहाँ से कहाँ, किस किस के बीच में है? तो ये सतलज नदी और काली रिवर के बीच में, सतलज और काली के बीच में। इसका जो वेस्टर्न पार्ट है उसको हम कहते हैं गढ़वाल हिमालय, वहीं ईस्टर्न पार्ट को हम कहते हैं कुमाऊँ हिमालय, ठीक है। ओवरऑल इसको हम कुमाऊँ हिमालय कहते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट पिक्स हैं इसके वो कौन कौन से हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं, तो वो है नंदा देवी, कामेत, बद्रीनाथ, गंगोत्री, केदारनाथ, ठीक है। अब बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री के बारे में हम जब रिवर ट्रिब्यूटरीज या ड्रेनेज सिस्टम पढ़ रहे थे उस वक्त भी हम कहते कहाँ से अलकनंदा निकलती है, कहाँ से भागीरथी निकलती है, ठीक है। तो एक बार देख लेंगे उसको भी। उसके बाद है आसाम हिमालय। अब आसाम हिमालय की अगर बात करें तो ये तीस्ता रिवर से लेके ब्रह्मपुत्र रिवर तक का जो रेंज है उसके बीच को कहते हैं आसाम हिमालय, ठीक है। और इसकी एवरेज जो एवरेज हाइट नहीं, इसमें जो लेंथ है वो है सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी किलोमीटर। तो आसाम हिमालय का हो गया सेवन फिफ्टी किलोमीटर। तो अभी तक हम लोग हम क्या देखें, अभी तक हम लोग देखे ट्रांस हिमालय और हिमालय, ठीक है। क्या क्या देखें, ट्रांस हिमालय में कौन कौन से आते हैं, तो काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजल, ये हम देख लिए ट्रांस हिमालय में, इसको याद रखेंगे। और यहाँ पर है पामीर नॉट, इस जगह पे पामीर नॉट है। इस जगह से जाती आती है हिंदकुश पाकिस्तान की तरफ से और तिब्बत की तरफ जाती है कुनलुंग, और यहीं से निकलता है हमारा हिमालय। तो ये पामीर नॉट है इस जगह पे, ठीक है। उसके बाद आता है ट्रांस हिमालय, जो कि हम लोग देख चुके हैं, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, काराकोरम पे ही है के टू। उसके बाद हम क्या देखें, उसके बाद हम देखें हिमालय। हिमालय के तीन सेक्शन, आउटर हिमालय, मिडिल हिमालय और शिवालिक हिमालय, ठीक है। अब हम बात करने जा रहे हैं पूर्वांचल के बारे में, पूर्वांचल हिल्स के बारे में, और जिसको हम नॉर्थ ईस्ट हिल भी कहते हैं। तो उसके बारे में अगर देखें तो उसको हम टर्सरी हिल भी कहते हैं। जो पूर्वांचल हिमालय है उसको हम टर्सरी हिल भी कहते हैं, और वो एक आर्क शेप्ड है, ठीक है। आर्क शेप्ड की अगर मैप में देखें तो ये जो ग्रीन वाला सेक्शन है वो हमारे टेरिटरी है, वहीं अगर ब्लैक वाला जो है वो ब्लैक वाला ही बाउंड्री बनाया गया है हिमालय का। तो अभी हम बात कर रहे थे ऊपर डाफला, आबोर और मिसमी की, तो वो ये सेक्शन है, देखिए डाफला, आबोर और मिसमी, ये सारे शिवालिक हिमालय के सेक्शन है, जिनको अरुणाचल में आकर डाफला, आबोर और मिसमी रेंज कहा जाता है। वहीं पाटकाई रेंज है, फिर नागा हिल्स है, मीजो, ये सब स्टेट के ऊपर रखा हुआ है। पाटकाई अरुणाचल में, नागा हिल्स है, फिर मीजो हिल्स है, फिर त्रिपुरा हिल्स है। वहीं नागा और मीजो हिल्स से ही एक सेक्शन वेस्ट की तरफ मुड़ गया एक रेंज, जिस जो कि मेघालय होते हुए फिर आगे बढ़ गया, जिसको हम कहते हैं गारो खासी और जयंतिया हिल्स। ये हम बाद में देखेंगे अभी मैप में, गारो खासी जयंतिया हिल। तो यहाँ पे और क्या क्या लिखा हुआ है, इसको हम कहते हैं टर्सरी हिल पूर्वांचल हिमालय को। साथ में ये आर्क शेप्ड भी है, और ये क्या करता है, इंडो म्यांमार बॉर्डर को क्रिएट करता है। इंडो म्यांमार जो बॉर्डर है वो इसी से सेग्रीगेट किया गया है, ठीक है।
और फिर क्या कह रहा है, जो हाईएस्ट पीक है यहाँ का वो है सारामती, जो कि नागा हिल्स पे। अगर हम पूर्वांचल हिल्स की हाईएस्ट पीक की बात करें तो वो है नागा हिल्स पे सारामती। अगर हम माउंट एवरेस्ट हिमालय की बात करें तो इंडिया का केटू है, केटू के बाद कंचनजंगा है, ठीक है, हिमालय की। और पूर्वांचल हिमालय का सारामती जो नागा हिल्स में है। मीजो हिल्स को ब्लू माउंटेन कहते हैं, याद रखिएगा। ब्लू माउंटेन किसको कहते हैं, तो वो मीजो हिल्स को कहते हैं। बाकी ये मैप है, एक बार आप यहाँ देख लीजिए। पहला है डाफला, आबू और मिसमी, ये है शिवालिक हिमालय के रेंजेस। वहीं अगर हम पूर्वांचल की बात करें तो Patkai, Naga hills, Mizo hills, Tripura hills है। और अगर हम मेघालय की बात करें तो गारो, खासी, जयंतिया, ये सारे हिल्स यहाँ पर हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे, ये तो हमारा हिमालय और नॉर्थन माउंटेन रीजन के बारे में हो गया। अब हम बात करते हैं थोड़ा पेनिनसुलर इंडिया के बारे में। तो अगर हम वहाँ की बात करें तो सबसे ऊपर आता है हमारा अरावली। तो अरावली क्या है? Oldest mountain in India, oldest mountain in India है ये। और इसके साथ ही साथ ये फोल्ड माउंटेन है। क्या ये फोल्ड माउंटेन? याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ लेगा ब्लॉक माउंटेन कौन सा है, फोल्ड माउंटेन कौन सा है। तो अरावली जो है वो फोल्ड माउंटेन है। और इसका जो हाईएस्ट पीक है अरावली का वो है गुरु शिखर आबू में। आबू हिल्स है ना अरावली का राजस्थान में, वहाँ पर है गुरु शिखर, इसकी हाईएस्ट पीक है। और ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है? तो ये दिल्ली से गुजरात तक फैली हुई है। कहाँ से कहाँ तक? दिल्ली से गुजरात तक। फिर हम बात करते हैं विंध्यन की। तो ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है? तो गुजरात से लेके बिहार तक है। इसकी एवरेज जो किलोमीटर है वो है बारह सौ किलोमीटर। बारह सौ किलोमीटर ही लंबी है, गुजरात से बिहार तक ही फैली हुई है। उसके बाद इसी विंध्यन रेंज के अंदर कैमूर हिल्स और भादर हिल्स आते हैं। भांदर और कैमूर हिल्स विंध्यन के अंदर ही आते हैं, ठीक है। Narmada rift valley is located to the south of the Vindhyan. जो अपनी नर्मदा नदी है, नर्मदा वैली है, वो विंध्यन के साउथ में है। और सतपुरा जो है हमारा वो विंध्यन सॉरी सतपुरा जो है वो हमारा नर्मदा और तापी के बीच में, ठीक है। अभी वो भी देखते हैं। तो यहाँ क्या कह रहा है, Narmada rift valley is located south of the Vindhyan range, ठीक है। ये हो गया विंध्यन के बारे में। अब हम बात करते हैं सतपुरा के बारे में। सतपुरा रेंज में क्या लिख रहा है, it runs from Gujarat MP border to MP Chhattisgarh border, और वहीं साथ में ये एमपी और महाराष्ट्र बॉर्डर भी क्रिएट करता है, ठीक है। Gujarat MP border, MP Chhattisgarh border और महाराष्ट्र और एमपी बॉर्डर को भी क्रिएट करता है। ये क्या है? ये ब्लॉक माउंटेन है, ये फोल्ड माउंटेन नहीं है। सतपुरा एक ब्लॉक माउंटेन है और नर्मदा और तापी वैली के बीच में है, नर्मदा और तापी वैली के बीच में। इसके इंपॉर्टेंट रेंजेस कौन कौन से हैं? तो राजपपिला, महादेव हिल्स और महाकाल हिल्स, ये तीनों जो हैं वो सतपुरा के इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं। उसके बाद बात करते हैं इसके हाईएस्ट पीक की अगर, तो धूपगढ़ इसकी हाईएस्ट पीक है जो कि महादेव हिल्स पे है। वहीं अगर अमरकंटक जो आप लोग सुने होंगे मध्य प्रदेश में अमरकंटक है, वो महाकाल रेंज पे है। इस महाकाल रेंज पे अमरकंटक है और महादेव पे धूपगढ़ जो कि हाईएस्ट पीक है किसकी, सतपुरा की, ठीक है। और अरावली की हाईएस्ट पीक कौन सी है? तो वो है गुरु शिखर जो कि है आबू पे, ठीक है, आबू हिल्स में राजस्थान में।
फिर हम बात करते हैं western ghat की। तो western ghat कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है? तो western ghat सूरत से लेकर कन्याकुमारी तक फैली हुई है और इसका टोटल लेंथ जो है वो 1600 किलोमीटर है। एवरेज हाइट 900 से 1100 मीटर है, 900 से 1100 मीटर है। अगर हम western ghat की बात करें और सपोज़ करें ये अगर हमारा इंडिया है तो महाराष्ट्र वाले सेक्शन में इसको सह्याद्री कहते हैं, वहीं कर्नाटक वाले सेक्शन में इसको अन्नामलाई कहते हैं और साउथ यानी कि केरल में इसको कार्डेमोन हिल्स कहते हैं। ठीक है, इसे कंफ्यूज मत होइएगा। सबसे पहले आता है सह्याद्री, उसके बाद इसको कहते हैं अन्नामलाई और यहाँ पे कहते हैं इसको कार्डेमोन। ठीक है, और ओवर इसको हम कहते हैं western ghat. फिर बात कर रहे हैं western ghat में जो हाईएस्ट पीक है, western ghat का जो हाईएस्ट पीक है और वही जो साउथ का भी हाईएस्ट पीक है। ठीक है, western ghat और साउथ एक ही है। साउथ इंडिया का हाईएस्ट पीक जो है वो है अनाईमुडी और ये कौन से हिल्स पे है? ये अन्नामलाई हिल्स पे है। ये बस western ghat की नहीं बात हो रही है, साउथ इंडिया की बात हो रही है। तो साउथ इंडिया का हाईएस्ट पीक है वो अनाईमुडी है, जो कि दो हज़ार छः सौ पैंतालीस sorry two thousand six hundred ninety five metre ऊंची है। प्लस ये किस पे है? ये अन्नामलाई हिल्स पे है। वहीं अगर हम बात करें western ghats की तो इसकी जो हाइट साउथ की तरफ अगर आप बढ़ेंगे तो उसकी जो हाइट है वो इंक्रीज होती जाती है। वहीं अगर वेस्ट की तरफ ही देखें, नॉर्थ की तरफ सॉरी, तो वहाँ इसकी हाइट थोड़ी कम रहती है। जैसे जैसे आप नीचे जाते जाएंगे इसकी हाइट बढ़ती जाती है वेस्टर्न साइड, western ghats की। ठीक है, सेकेंड हाईएस्ट पीक कौन सी है? तो वो नीलगिरी पे है। कौन सी? दोडाबेटा। दोडाबेटा कहाँ पर है? तो ये नीलगिरी हिल्स पे है। सेकेंड हाईएस्ट पीक है ये। इसकी हाइट कितनी है? तो इसकी हाइट है two thousand six hundred and thirty seven metre. पहली कौन सी थी? तो पहली थी नीलगिरी, इस पे अनाईमुडी, जो कि अन्नामलाई हिल्स पे थी अनाईमुडी। उसके बाद दोदाबेटा जो कि नीलगिरी हिल्स पे है। ठीक है, और अगर हम इंपॉर्टेंट पासेस की बात करें, साउथ में western ghat के इंपॉर्टेंट अगर पासेस की बात करें तो पहला है थाल घाट पास, जो कि मुंबई और नासिक को जोड़ता है। वहीं जो बोर घाट पास है वो मुंबई और पुणे को जोड़ता है। इसके अलावा पालघाट पास है जो कि कोची और तमिलनाडु को जोड़ता है। उसके बाद है सेनकोटा पास जो कि तिरुवनंतपुरम को और मदुरई को जोड़ता है। पासेस को याद रखिएगा, पासेस अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है। यहाँ एक चीज़ और याद रखने वाली बात है कि जो western ghat है वो ट्रू माउंटेन नहीं है। ठीक है, it's not a true mountain, it is created due to faulting and folding. तो ये फॉल्टिंग एंड फोल्डिंग की वजह से बना हुआ ये ट्रू माउंटेन नहीं है। जिस तरह से हमारा ट्रांस हिमालय था वो ट्रू माउंटेन है। ठीक है, अरावली ट्रू माउंटेन है, लेकिन अगर हम बात करें western ghats की तो ये ट्रू माउंटेन नहीं है। अब हम बात करते हैं Eastern ghat की, तो ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है? तो ये उड़ीसा से लेके तमिलनाडु नीलगिरी हिल तक फैली हुई है। हमको बता दें अगर western ghat और Eastern ghat कहाँ आके मिली तो ये नीलगिरी पे ही आके मिली है। ठीक है, इसको हम नॉर्थ भी कहते हैं। ये western ghat और Eastern ghat यहीं पे आके एक दूसरे से मिली हुई है। इसका जो लेंथ है Eastern ghat का वो है तेरह सौ किलोमीटर, थर्टीन हंड्रेड किलोमीटर इसकी लेंथ है और एवरेज हाइट जो है वो सिक्स हंड्रेड मीटर है। ठीक है, ये एक डिसकंटिन्यूस माउंटेन है, ये कंटिन्यूस नहीं है, जिसमें नलामलाई पालकोंडा जैसे रेंजेस आते हैं। नलामलाई पालकोंडा ये सारे Western Ghats के ही रेंजेस हैं। अब अगर इसके हाईएस्ट पिक की बात करें तो वो है अर्माकोंडा, अर्माकोंडा जिसकी हाइट है 1880 मीटर। ये और ये कहाँ पर है? तो ये आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है, ठीक है, अर्माकोंडा। वहीं अगर हम western ghat की बात करें तो कहाँ थी वो? अन्नाईमुडी थी, जो कि अन्नामलाई हिल्स पे है, ठीक है। और दूसरा था दोदाबेटा, ठीक है। दोदाबेटा कहाँ पर है? तमिलनाडु में, नीलगिरी हिल्स पे है, ठीक है। दोदाबेटा नीलगिरी हिल्स पे तमिलनाडु में। उसके बाद इतना हो गया हमारा western ghat के बारे में, Eastern ghat के बारे में। अब हम कुछ अगर पेनिनसुलर प्लेटूज़ की बात करें तो यहाँ पे मार्जिन किया हुआ है सब, और इनके नाम लिखे हुए हैं नीचे, इनके नाम नीचे भी लिखे हुए हैं। तो इतने सारे नाम यहाँ लिखना पॉसिबल नहीं था, सब खिंची पिची हो जाता, इसीलिए इनको नीचे लिखा हुआ है। तो एक बार आप नंबरिंग के साथ आप मिला लीजिएगा, आपको मिलाने पे और मैप के साथ पढ़ने में आसानी भी होगी। ओवरऑल एक बार हम देख लेते हैं तो ये जो सेक्शन है हमारा, ये ट्रांस हिमालय है। सबसे ऊपर काराकोरम है, फिर लद्दाख है, फिर जास्कर है। इनका ज़्यादातर सेक्शन जो है वो तिब्बत में ही गया हुआ है, ठीक है। अपने काराकोरम पे ही के टू भी लोकेटेड है। वहीं अगर हम बात करें हिमालय का, तो हिमालय को तीन सेक्शन में बांटा गया है। पहला है ग्रेटर हिमालय, फिर है मिडिल हिमालय और है फिर शिवालिक हिमालय, ठीक है। इसको हिमाद्री भी कहते हैं, इसको हिमाद्री कहते हैं। मिडिल हिमालय को लेजर हिमालय भी कहते हैं और इसको जो आउटर हिमालय उसको शिवालिक हिमालय कहते हैं। तो जो हमारा ग्रेटर हिमालय है वो नंदा पर्वत से लेके नामचा बरुआ तक गया हुआ है, नंदा पर्वत से नामचा बरुआ तक गया है। वहीं अगर हम मिडिल हिमालय की बात करें तो मिडिल हिमालय ऐसे आते हुए नेपाल में आके इसमें मर्ज हो गया है, नेपाल में ही मर्ज हो गया, वहाँ आसाम तक खींच गया है उससे, लेकिन ये नेपाल में ही मर्ज हो गया। वहीं अगर हम शिवालिक की बात करें तो शिवालिक ऐसे खींचता हुआ हिमाचल और अरुणाचल तक गया हुआ है, जहाँ पे डापला, आबर और मिसमी रेंज है इसके, ठीक है। उसके बाद का जो है ये अरा, ये जो सेक्शन है ये अरावली का सेक्शन है, नंबर एक नंबर अरावली है, पंद्रह नंबर ये जो गिर का माउंटेन है, गिर हिल्स कहते हैं इसको। बाकी एटीन नाइनटीन ट्वेंटी जो है इसी के बारे में हम बता रहे थे उस वक्त, जिसको गारो खासी जयंतिया कहते हैं। बाकी ऊपर का जो सेक्शन है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू ये आपको बता दिया गया है। ये नागा हिल्स है, मीजो हिल्स है, त्रिपुरा हिल्स है, मीजो हिल्स है, ठीक है। बाकी जो है ये western ghat वाला सेक्शन है, ये कंप्लीट western ghat है। और इसके बाद भी जो इसमें सेक्शन है eight A, eight B, eight C, इन सब के बारे में नीचे लिखा हुआ है, ठीक है। नाइन नंबर नीलगिरी है जहाँ पे दोनों आके आपस में मिलते हैं। टेन नंबर जो है western ghat है। उसके बाद ए बी सी डी जो है सेक्शन किया हुआ उनके बारे में नीचे लिखा हुआ है। बाकी जो बीच के हैं मैकाल हिल्स, बुंदेलखंड, ये सारे नीचे मेंशन किया हुआ है। एक बार आप जाके उनका नाम देख लीजिएगा नंबर के साथ, तो आपको सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना था हमारे माउंटेन रेंज में। मैप को एक बार आप देखते रहेंगे अगर नाम के साथ तो ज़्यादा अच्छे से जल्दी क्लियर हो जाएगा। बाकी जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है उसको हम लोग जल्दी शुरू करेंगे और जल्दी जल्दी चीज़ों को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो सेक्शन आएगा वो हमारा करंट अफेयर का आएगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.